हेलो फ्रेंड्स का सियां आप सभी आप सभी का सवागत आपके अपने यूटूब चैनल फेंटेसी बिजर में दोस्तों इस वीडियो में प्रवाइड करेंगे संडराइजर एदराबाद उस्चेसके के बिजवाइपियाल का 33 में चोने वाला शाम को 8 बुजे उसके बार में दोस्तों यह मैच कहला जाएगे राजुगांदी इंटरनेशनल किर्केट स्टेडियो में इस वीडियो में आपको बताएंगे वैन्यू के स्टैट्स दोनो टिमो के परफोर्मेंस इस वैन्यू पे बेस्ट प्लेयर के रिकोर्ड्स लेकाए हैं आपके लिए ताकि आप लिए द्रीमलैंड क्या हो सकते हैं दोनों टिमो की इंपोर्म्टा सेक्शन वबारे मिस मत स्टैगे वर बताएंगे आंट में बात करेंगे डृमलब कि टीमering की Grand और एक लोज के 14 पॉइंट के साथ वन पोजिशन पे यानि कि अच्छी फोम में हैं और अच्छी बोटम ऑफ दी टेबलाइजर अब बात करते हैं ये ग्राउंड की दोस्तों ये ग्राउंड जहां पे मैच के ला जाएगा राजुकांदी इंट्रिनेशनल किरके स्टेडियम में उसकी जो बाउंडरीज हैं वो काफी बड़ी हैं यानि कि आपको जो रन दिखेंगे वो एट पार ही दिखेंगी यानि कि 171,60 प्लस ही देखना को मिलता है जर्नलिस ग्राउंड बे अब बात करते हैं IPL के मैचीज की इस ग्राउंड पे दोस्तों यहां पे 60 मैचीज के लगे जो फर्स्ट बैटिंग करते हैं टीम 35 बार जित पाई है चेर्ज करते हैं चेर्ज करते हैं चोटिस बार जित कर पाई है यानि कि बोलिंग फर्स्ट जो टीम करते हैं उसको चोटिस बार विन प्राप दो है यानि कि चेर्जिंग का यहां पे अच्छार रिकोर्ड है इवरेश स्कोर के बात करें तो एहां पर फस्ट इनिंग करा था है 157, शेकिन इनिंग करा था दो दोस्तो 147, आए स्कोर जो बना यहां पर 231 बना टो विकेट्स पर स्राइच ने बनाए आर्सीवी के एकलाब है आई स्कोर जो चेज हुआ दोस्तो राजस्तान रोयल ने चेज के डाकन चार्ज़र्स के एकलाब 217 रण का वह बताते हैं और प्लेयर्स साथ ही बताएंगे उनके प्रफोर्मेंस के सिरी आरार के साथ में तो ऐसा राजस का फस्ट में जो हुआ है दराबाद हुए 29 तारी को आट बजी हुआ था दोस्तो आरार ने फस्ट बैटिंग करते हुए 198 बनाए थे एस राजस ने 201 रंड बना लिये थे उसमें रान एशेंप्शन के अच्छी पारी थी वर्नर और ब्रेस्टों के अच्छी पारी थी आपके लिए दोनों चिप्रिक हो सकते हैं सर्थ विजय सिंकर ने भी 15 बुलों में 35 रंड बनाए थे तो इस मैच में दोस्तों पेसर्स को विकेट दोनों तरफ से कम मिले दे पेसर्स को दो विकेट मिले दे स्पिनर्स को पाहाँचे सेकेंड मैच जो वह हैं आपे अधराबाद में दोस्तों वो चार बजे हुआ था SRAC और RCB के खलाप हुए जो SRC ने फर्स्ट बेटिंग करते हैं 230 रन बनाए 2 विकेट पे RCB चेज करने में ना काम हुआ और जल्दी आल आउट होगा है कुलैपस होगी उनकी बेटिंग Warner और Preston न दोनों ने सतक लगाए दोस्तों नभी ने चार विकेट लिए दे संदीप सर्मा ने तीन विकेट लिए पेसर्स को तीन विकेट मिले स्पिनर्स को पांच विकेट मिले दे थर्ट जो में चुआ एदराबाद में मुंबेर SRC के बिच्वा मुंबी ने सर्ट बैटिंग करते हैं 136 बनाए ऐसा राइच की बैटिंग क्लैप्स हो गई और 96 रन ही बनाएके वो मैच को आर गए पलाड ने अच्छी पारी खेली साथी कोल बूवी अच्छी पार्वोइंशन संदीप, नभी राशीद को अच्छी विकेट मिल से दिपक क्ड़ा ने बच्छी पारी क्यल पाए तो इसμहें दोस्तों पेसर्स को जो कि 8 बिज भी हुआ था अभी रिसेंट में अपरेल में हुआ है पेसर्स को दोस्तों 12 विकेट मिले क्योंकि जोसफ ने जोस्तों इनकी जो मीडल ओर था है साराज को इसको डिस्ट्रोई कर दिया तो 6 विकेट लिए तो इस करण से पेसर्स को 12 विकेट मिले स्पिनर्स को 4 अब जो फॉर्थ में चुआ है इस मेदान पर डेकन डेली कैपिटल से एसर्स के भी तो डेली कैपिटल से फर्स्ट वेटिंग करते 155 बनाए और एसर्स ने एक सोलर रन बनाके आल आउट होगी उनकी वेटिंग कुलेफ्स कर गी है निकिनकी वेटिंग दोस्तों दो बार क साइपिल में डेबूट करें इस मैच के लिए तीनी वेकेट ले तीसर रन पर बोवी को दो वेकेट मिले राशी दभी शेकर माजों खेल रहे वने विकेट मिला वर्नर और ब्रेस्ट ने दुबारा से पारी के अच्छी सुरात करी किन्त वाउट होने के बाद इनकी बैटि है कि दोस्तों एक तो चेजिंग के लिए काफी मुश्किल हो रहा है यहां ग्राउंड हमें साथ ही यहां पर पीसर को ज्यादा विकेट मिल रही हैं एक और इंपोर्टन फैक्ट दो बता जेता हूं दोस्तों क्योंकि मैं CSK के साथ होने वाला है CSK जो कि अपने मॉस्ट वि के CSK ने एट विन की यानि की CSK बहुत आगे है लास्ट के पांच में चीज़ में भी दोस्तों SRH के गलत लिखा एपोजिट लिख दिया यह SRH ने एक ही मैच वोन किया है और CSK ने चार मैच वोन की हैं और जो फॉम भी है दो SRH की दोस्तों तीन मैच चीज़ वो लगातार आठ चुके हैं CSK ने लगातार चार मैच जितके है यानि कि अच्छी है एक एक और इंपोर्टेंट बास दोस्तों CSK और SRH के बीच दो ज़रा ठारे के आपल में चार मैच चार बार CSK ने वो मैच जीते थे यानि कि वो बिल्कुल आठ परफॉर्म कर दिया था साथ ही वो फाइनल मैच जो वा था उसमें भी CSK ने रहा दिया था एसा रच को टिम प्रफॉर्मेंस की बात करी जाए तो दोस्तों इस ग्रांट पर जो हम देखते हैं अभी तक दोनों टिमों के भी यहां पर तीन मैच जो है CSK ने दो मैच विन की हैं एक इवेच एसा रच विन कर पाया है तो यह बता जाए चेजिंग में भी दोस्तों जैसे की चार मैच यहां पर हो है जाए चेजिंग करने वाली टीम एक बारी जीत पहें तीन बार यहां पर आग चुकी है यानि कि आप देख सकते कितना प्रसेंटेज लो है यहां पर आई विन एसा रच का यहां पर आई विन प्रसेंटेज रहे तरह पस यह खिलाब ही खराब रिकोर्ड हैं प्लेयर्स को प्लेयर्स को प्रसेंटेज लिए प्लेयर्स के बारे में मतल्चा करें वहां वर्नर सेस्के के किलाब उनका रिकोर्ड देखो दोस्तों दोस्तो चार फिप्टीज लगा चुके हैं एवरेज 28 करा है बारा मैंचीज में 338 रन बना चुके हैं पर जैसे वह इस ग्रांड पर खेलते हैं दोस्तो उनका रिकोर्ड और शार्दार हो जाता है उन्तिस में 1404 रन बना चुके हैं तीन सेंचुरीज लगा चुके हैं इस ग्रांड पर और बाराफ सेंचुरीज हैं आइसक और उनका 126 है दोस्तो और साथ इस ट्राइक रेटीब भी बहुत बतर है यानि कि आपके मस्ट पी कॉर्ड यानि की कैप्टन के सब्से कॉमन चॉइस है वार्नर लास्ट की 18 इनिंग भी मैंने आपको दर्शा दी है ताकि आप देख कोई इस ग्रांड पर उनकी कैसी फॉर्म रही है अब बात करते हैं साराच की कि तरफ सेंच के कैरियर की उन्होंने 66 मैच में 2979 रन बनाए हैं 51 का एवरेज रहा है और 2 सेंचुरीज लगाई हैं दस्तो जारान करने पूरे करने से IPL में उसके बाद इन की तरफ से जो ऐसाराच की तरफ से अच्छे खेलते हैं केनी विलमसन इस ग्रांड पर उनका रिकोर्ड एवरेज देखो 37 के 37 के इकलाब कुन की एवरेज 32 शांदार है अठाउन की यानि कि यह आपके लिए ग्रैंड के ग् बहुति शांदर है 33 के साथ 350 लगा चुके है इस को 99 का नोट आउट राइडू का भी बहुति शांदार रिकोर्ड रहा है दोस्तों 11 मैंचीज में 400 एक रंड पुना चुके 50 का आवरेज है और 350 ओर वन सेंचुरी लगा चुके उनकी चैनिंग दे आपको मैंने दिखा दी ह अब इस ग्राउंड पर भी उनका रिकोर्ड बहुति शांदार है उनके अवरेज बड़ जाती है इस ग्राउंड पर दोस्तों 59.8 के उज़ते चाहे मैंचीज में 289 लगा तार 350 लगा चुके हैं वो यहां पर आप मैंने उनकी चार इनिंग दिखा दी है वाट्सन का रिको सकते हैं अच्छे समार लीग में आप साथी आप वाट्सन को भी ट्राइ कर सकते हैं अपनी ग्रेंड लीग में क्योंकिन को बहुत ही कम लेने वाले आंकर खेलते हैं तो वैदर की बात करते हैं दोस्तों क्लियर सकाई रहेगा टेंपरेचर भी 32-37 अमेडिटी भी रहेगी ड्यू की समभावना सेकिन इनिंग में दोस्तों पिछ कंडिशन की बात करते हैं दोस्तों कि पहला ये जैसे कि दो मेंचीज में देखनों को मिला था मुड़ी ने जैसे कि बताए अब गुडबेटिंग क्रेकर रहेगा बिल्कुल अच्छा हुआ आइस कोर मैच देखनों क तो मिलें यह पर पहले 2 साथ यह दो लास्ट दो मैच हुए हैं उसमें दोस्तों पीच्छ ने शलोडाउन होगी ट्रन लेने लगे सेकेंड इनिंग में और चेजिंग डिफिकल्ट हो गया सेकेंड इनिंग में तो यह से सब्सक्राइब तो दोस्तों दो भी टीम जीतेगी वह प्लेइंग इलेवन की बात करें तो जैसे कि मैं पॉसिबल चेंजिस एस्पेक्ट कर रहा हो रही कि जगा मनिस पंडी आ सकते हैं साथी अभी शेक सर्मा की जिर्गा पठान को दुबारा से टिम मौका दे सकती है अब बात करते हैं प्लेइंग इलेवन में कोन आएगा बैटि प्लेवन की जो अभी मैं चीज़ आइपिल 2019 के उनके रिकोर्ड दिखा दियें साथ में कितने रन बनाए कितनी बोलों में साथ ही कितने विकेट लिए कितने रन देगे तो आप यहां से चेक कर सकते हैं अगर मैं यह बताने अलगा अनलेसिस करने वीडियो काफी बड़ी ब अगर ट्राइ करना चाहिए तो आप सिंदीव शर्मा का या खली लाने मंद्र में वीडियो कर सकते हैं कि आपको बात करते हैं दोस्तों जैसे कि आपको पता ही है पॉसिबल चेंजिस की बात करते हैं क्योंकि वाट्सन अच्छी फॉर्म सेनी गोज़रें उनकी जगे सेम ब बजन भी आ सकते हैं यहां उनकी जगह पिछ को देखते हैं कुल ग्रीन को भी खला जा सकता है अब बात करते हैं वाट्सन आएंगे फैब के साथ उसके बाद सुरेश रहना अमबाईती राडू के दार्यादव एमसडी रविंदर जेल्डेजा अगर स्कोट कहलते हैं स्को आएंगे और इम्रायन ताहिर दिखेंगे अब बात करते हैं इंपोर्टन सेक्षन की दुबारा से प्लेयर्स बैटल जिसको आपके लिए कभी इंपोर्टन रहने वाला है क्योंकि बहुत बार यह वर्क करता है दोस्तों बहुत बार नहीं करता है साथ ही आपके चांस जो क जितने के वो यहां से मिल जाते हैं जैसे कि रहना और संदीव शर्मा की बात करेंगे दोस्तों रहना को संदीव शर्मा ने दो बार डिस्मिश कहा 14 बोलों में यह रिकोड हम दो लास्ट टू यर्स में से बता रहे हैं दोस्तों MSG को रासिद ने एक बार डिस्मिस किया है, वहीं MSG 22 बोलों में 14 रनी बनाने में कामियाब रहे हैं, रासिद की खलाब, MSG का रिकोड देखते हैं, बुवी के खलाब तो बुवी ने कभी डिस्मिस नहीं किया है, MSG को वहीं MSG उनकी 49 बोलों में 87 रन बनाने में कामियाब रही यानिकि उनका स्ट्राइक रेट बुवी के खलाब बहुत ही शांदार रहता है Warner को ताहरने दो बार डिस्मिश के है दोस्तों तीन बोलों के अंदर ये रिकोर्ड है 2018 का दोस्तों और एक रन ही Warner उनके खलाब बना पाए है अरबजन और वारनर के बात करे दो दोस्तों Warner को अरबजन ने तीन बाट डिस्मिश के है ये important factor हो सकता है इस मेंच में अरबजन के खेलने का ब्रेस्टो को जड़े जाना दोस्तों चार बाट डिस्मिश के है तो और बोलों में 31 रन ही बना पाए हो ब्रेस्टोल देखो दोस्तों लेफ्ट वाम स्पीनर सुदो होती हैं जैसे कि जड़े जहां हैं सेंटनर हैं उनके खहलेप कहले पहले में इनको खाहती है केनी विलंशन की बाद के र향 हुआ दोस्तों दोस्तों के खह़ए । बार आUT होए हैं और संकर और सेंटनर के बाद करें तो संकर को सेंटनर ने दो बाद डिसमिश किया 12 बोलो में संकर का स्पिन के खिलाब रिकोर्ड देखते हैं दोस्तों संकर ने उनकी स्पिन के खिलाब 86 बोलो में टीर रन ही बना पाए है डोट परसेंटेज बहुत ही खराब है उनका आई है उनका तो दोस्तों स्पिन को भी जब भी लगाते हैं शिक्स मारने की कोशिज करते हैं स्ट्राइक रेट रोटेट कम कर पाते हैं डोट बोलन का परसेंटेज आई है अब बात करते हैं पिक्स की जो कि आपके पिक्स होने सब्सक्राइब कर सकते हैं अब प्रसेंटेज होते हैं दोस्तों आपकी जो भी एप्स होते हैं उसमें भी चेक कर सकते हैं जिसका भी कम हो दोस्तों वह डिफ्रेंशल पीक होगा अब फैंटेसी बजार में दोस्तों डेमोटेप्स करते हैं वह पिछ को देखते होते हैं रिचेंट फोर्म पोजिशन को देखती हैं यह सिर्फ आपको आइडिया देने के लिए होती हैं आप अपनी खुद की टीम बना सकते हैं बिल्कुल फ्री हैं साथ ही आपको बताएं द नहीं हैं तो साथ ही आप मेरा रेफर कोड दिया हुए दोस्तों इसको लोगिन करना ना बुलिए गया इन सभी के लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे साथ ही आप दोस्तों मेरे टेलिग्राम चैनल को भी फोलो कर सकते हैं जिसका नाव फैंटेसी ब समाल लेकी है एक ग्रैंड लेकी है मैं आपको दिखाए देता हूं प्रिव्यू फर्स टेम जो कि सबकी कॉमन चैस होने वाल हैं डैवेड वार्नर और फाब डू प्लेस जबकि समाल लेक के लिए हो सकते हैं दोस्तों बाइस मेंबर टैन मेंबर के लिए अच्छी टेम हो सक में ब्रेस्टो वार्नर संकर बनवेशर कुमार राशिद गान के साथ दोस्ते यह अच्छी टीम हो सकते हैं साथ इसी टीम में अगर उत्ता हैं तो आप अधर कंबिनेशन को भी ट्राइ कर सकते हैं जैसे वार्नर के साथ आप रैनर के साथ जा सकते हैं राइडू के साथ जा है थार्त टीम जो मेंने बणाया दोस्तो है आपकी टीम मैंने रेना और का यहां करें साथ ही आप आप आगर जाना चाहते हैं तो वाटसन यहां साथ को अ और यहां रख सकते हैं साथी मैं नहीं यहाँ पर दोनी को पीच पिक किया है। मैंने बेश्ट कर दिया है, अधिक सिम्देक। अमीद करूँगा दोस्तों इस अनलेस्टी से आप अपने लिए अच्छी टीम बना पाएंगे, साथ यह अन्त में दोस्तों मैं आपसे अमीद करूँगा कि आपसे जैसे के हम बहुत ही डिपली कवर करते हैं, साथ ही रिक्वेस्ट करूँगा आपसे, अगर आप इतक वीडि जो वीडियो आपको नोटिफिकेशन आजाएं, थैंक्स पर वाचिंग, थैंक यू